बेलतरोड़ी थाना क्षेत्र में बेसा रोड से लगा रिहायशी इलाका दोपहर करीब साढ़े तीन बजे दो जोरदार धमाकों से दहल उठा। पता चला कि दो एम्बुलेंसों में रखे ऑक्सीजन सिलेंडर फटे हैं।
हालाँकि घटना में किसी की जनहानि नहीं हुई है, लेकिन पप्पू त्रिपाठी नामक व्यक्ति के झुलसने के कारण मेडिकल में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि त्रिपाठी इनमें से एक एंबुलेंस चलाते थे। धमाकों की वजह से कई घरों की खिड़कियों के कांच टूट कर बिखर गए। जानकारी के अनुसार बेसा रोड रेवती नगर में शिवगंगा लॉन है। दोपहर करीब लॉन के पास ही दो एंबुलेंस खड़ी थी। दोनों के ड्राइवर खाना खाने के लिए अपने घर गए हुए थे। इस दौरान एक एंबुलेंस में अचानक आग लग गई। कुछ देर में ही आग के कारण इस एंबुलेंस के भीतर रखा ऑक्सीजन सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया। इस कारण उसके ठीक पीछे खड़ी दूसरी एंबुलेंस में भी आग लग गई। देखते ही देखते आग तेज हुई और इसमें रखा ऑक्सीजन सिलेंडर जोरदार धमाके के साथ ब्लास्ट हो गया। जानकारी के अनुसार दोनों एंबुलेंस में कुल सात ऑक्सीजन सिलेंडर थे। इनमें से दो पे ब्लास्ट हुआ, जबकि पाँच बच गए। अंदाजा लगाया जा सकता है कि यदि सभी सात सिलेंडर फट जाते तो परिसर में कितनी तबाही मच सकती थी। ये दोनों सिलेंडर महाराष्ट्र नंबर वाली एंबुलेंस में ही ब्लास्ट हुए। दूसरी एंबुलेंस में रखे पाँच सिलेंडर बच गए। ज्ञात हो कि इस वर्ष मई माह में बेलतरोड़ी थाना क्षेत्र में ही महाकाली झोपड़पट्टी में करीब 20 से 25 घरेलू गैस सिलेंडरों में हुए ब्लास्ट के कारण पूरी बस्ती ही खाक हो गई थी। सैकड़ों परिवार बेघर हो गए थे। एंबुलेंस में आग लगने के बाद पहले तो आसपास के लोग जमा हो गए, लेकिन इससे पहले कि कोई एंबुलेंस के पास तक जा पाता, ऑक्सीजन सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया। दूरी काफी होने के चलते कोई भी नागरिक ब्लास्ट की चपेट में नहीं आ पाया। इससे जनहानि टल गई। हालाँकि धमाके की वजह से आसपास की बिल्डिंगों में लगे कांच तिड़क गए। पास ही बने एक होटल की सीलिंग ढह गई। खिड़की, दरवाजे, सीसीटीवी कैमरे तक टूट गए। एक गोडाउन का पूरा टीन शेड ही उड़ गया। कैमरा पर्सन अमोल के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.